Welcome to Mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, Bihar Police fireman के लिए आपका 100 प्रश्नों का पांचवा प्रैक्टिस सेट है जो बिल्कुल सिलेबस के अनुसार है, इसलिए पूरा प्रैक्टिस सेट आप लोग जरूर देखिएगा। जो स्टूडेंट चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। और फ्रेंड्स, आज 8 बजे लाइव क्लास में आऊँगा, तो रात में 8 बजे लाइव क्लास में इसी चैनल पे आप लोग जरूर जुड़िएगा। चलिए आप लोग गेस करते चलिएगा, कोशिश करेंगे फ्रेंड्स कम से कम समय में 100 प्रश्न कवर करने के लिए। आज का पहला सवाल आप लोग के सामने है, आंसर गेस करते चलिएगा। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो पहला का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा France Paris, option number D इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर यूनेस्को की स्थापना के बारे में पूछा जाए फ्रेंड्स, तो इसकी स्थापना है जो आपका 4 नवंबर, याद रखिएगा कितना, 4 नवंबर कितना, 1946 ईस्वी में, 1946 ईस्वी में यूनेस्को की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय है जो कहाँ है, फ्रांस पेरिस में है। अगर यूनिसेफ का मुख्यालय पूछा जाए फ्रेंड्स, तो उसका कहाँ हो जाएगा, न्यूयॉर्क हो जाएगा। ठीक है, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क और यूनेस्को का मुख्यालय जो फ्रांस पेरिस में है। सवाल नंबर 2 देखिए, सवाल नंबर 2 आपका है, मधुबनी चित्रकला शैली मूलतः किस राज्य से संबंधित है? तो इसका आपका गेस करिए बिहार राज्य से संबंधित है। Option number C correct answer हो जाएगा। तीसरा नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से किसे आराम सॉरी औरम कहा जाता है? औरम किसे कहा जाता है? तो 3 का करेक्ट आंसर है सोना को औरम भी कहा जाता है। 3 का correct answer option number B हो जाएगा। ठीक है, देखिए औरम का आशय होता है, मतलब होता है सोना होता है, और ये जो आपका औरम है फ्रेंड्स लैटिन शब्द है। ये जो औरम है जो कैसा है, तो लैटिन शब्द है, इसका अर्थ आपका सोना होता है। 4 नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से ब्राजील की आधिकारिक भाषा का नाम क्या है? ब्राजील जहाँ कहवा सबसे ज़्यादा उत्पादन यही होता है ब्राजील में, याद रखिएगा कॉफ़ी कहवा का उत्पादन सबसे ज़्यादा ब्राजील में होता है, ये भी जीके पूछा जाता है। तो यहाँ का जो आपका आधिकारिक भाषा देखा जाए फ्रेंड्स, तो आपका पुर्तगाली है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 5 नंबर सवाल को देखिए, 5 नंबर सवाल, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका 5 जून को मनाया जाता है, option number C correct answer होगा। हवा के परागण को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइंस का ये, 6 का। तो देखिए हवा के परागण को क्या कहा जाता है, तो इसको एनीमोफिली कहा जाता है। 6 का correct answer option number C होगा, इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा। हवा के परागण को क्या कहा जाता है? एनीमोफिली कहा जाता है। अगला सवाल है 7 नंबर सवाल, कागज का आविष्कार कहाँ पर हुआ था? तो कागज का आविष्कार सबसे पहले आपको चाइना देश में हुआ था, चीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 8 नंबर सवाल है, रात में आकाश में सबसे चमकीले तारे कौन से हैं?
तो आठ का करेक्ट आंसर उसका नाम सीरियस है फ्रेंड्स, ठीक है, Sirius A, option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौ नंबर सवाल को देखिए, ग्रेनाइट किसका एक उदाहरण है? ग्रेनाइट कौन सा चट्टान का उदाहरण है फ्रेंड्स? तो देखिए ग्रेनाइट है जो आग्नेय चट्टान का उदाहरण है, जो आपका ज्वालामुखी फूटता है फ्रेंड्स, तो उसको जो लावा को जमने से यही आपका आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है। एक सवाल पिछले वाले सेट में मैं करवाया था, तो एक दो सवाल इसमें इंपॉर्टेंट बन रहा है। एक तो ग्रेनाइट किसका उदाहरण है? तो आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। ग्रेनाइट चट्टान का निर्माण ज्वालामुखी के द्वारा जो अंदर से लावा पिघला हुआ मैग्मा जो आता है बाहर, जिसे लावा कहते हैं, उसके जमने के बाद ही आग्नेय चट्टान का निर्माण होता है। अगला सवाल है दस नंबर सवाल आपका है, इनमें से किस इनमें से किस योगदान के लिए एडवर्ड जेनर प्रसिद्ध है? एडवर्ड जेनर किसके लिए प्रसिद्ध है फ्रेंड्स? तो ये टीका का आविष्कार किया था ना। दस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ब्रिटिश थे ये, ब्रिटिश चिकित्सक एडवर्ड जेनर है जो फ्रेंड्स आपका चेचक के टीके की खोज किया था करके टीकाकरण की नई अवधारणा की प्रस्तुति की थी। तो एडवर्ड जेनर है जो आपका चेचक के टीका का खोज किया था, तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर दस का ए हो जाएगा। अगला सवाल है ग्यारह नंबर सवाल आपका कि किस भारतीय राजा ने पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों को जीतने के लिए नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल किया था? तो देखिए नौसेना शक्ति का किसने किया था, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, तो आपका राजेंद्र चोल ने किया था फ्रेंड्स, नौसैनिक शक्ति का प्रयोग किया था, ठीक है। नौसैनिक शक्ति के लिए चोल वंश जाने जाते हैं, तो राजेंद्र चोल इसका करेक्ट आंसर होगा। सीमांत गांधी किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? तो खान अब्दुल गफ्फार खां को सीमांत गांधी कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला सवाल है आपका पन, पंच्ड कार्ड को भी कहा जाता है, तो तेरह को उसे होलेरिथी कार्ड भी कहा जाता है, ठीक है। होलेरिथी कार्ड, पंच्ड कार्ड को होलेरिथी कार्ड कहा जाता है। तेरह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए अमेरिकी आविष्कारक हरमन होलेरिथी ने electron electromagnetic punch card calculator का आविष्कार किया था। ये आपका जो पंच कार्ड है जो फ्रेंड्स क्या है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पंच एक कैलकुलेटर है, इसका आविष्कार ही किया था, इसका नाम ही था हरमन होलेरिथ, तो इसलिए फ्रेंड्स उसे होलेरिथ कार्ड भी कहा जाता है। तब समझ गए होंगे कि ये पंच्ड कार्ड क्या है, तो ये आपका एक आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पंच अथी कैलकुलेटर है, जिसका आविष्कारक भी यही थे, इन्हीं के नाम से हरमन होलेरिथी कार्ड, इसलिए पंच्ड कार्ड को होलेरिथी कार्ड कहा जाता है। चौदह नंबर सवाल को देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? तो चलिए इसका गेस कीजिए फ्रेंड्स, बहुत बार मैं बताया हूँ। तो चौदह का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका आ, आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ना फ्रेंड्स, चौदह का। जी हाँ बिल्कुल, उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था। तो याद रखिए option number C correct answer होगा। पंद्रह नंबर, मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित सृजित हो सकता है। चलिए बहुत ही अच्छा सवाल है, कौन सा अंग है जो पुनः विकसित और सृजित हो सकता है मानव शरीर का? तो इसका एक है फ्रेंड्स आपका पैंक्रियाज, सॉरी जिगर, पंद्रह का ना जिगर, आपका लीवर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित और पुनः सृजित हो सकता है तो आपका लीवर जिगर।
जिगर जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, इसे यकृत भी कहा जाता है, जो मानव शरीर का सबसे बड़ा ग्लैंड है। पूछा जाए मानव शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि क्या है तो यही यकृत, लीवर, जिगर ही होता है फ्रेंड्स, जो पुनः विकसित या सृजित हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर पंद्रह का सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर सवाल को देखिए कि एक कॉम्पैक्ट डिस्क में किस किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है। कॉम्पैक्ट डिस्क जिसको हिंदी में क्या कहता है, शॉर्ट फॉर्म में सीडी कहते हैं, ठीक है। सीडी का फुल फॉर्म क्या होता है, कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। तो ये भी याद रखिए, कभी कभी पूछ दिया जाता है फ्रेंड्स कि सीडी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। इसमें किसका प्रयोग होता है, तो लेजर का प्रयोग होता है। सोलह का correct answer option number B हो जाएगा। सत्रह नंबर सवाल को देखिए, किस देश ने फुटबॉल का विश्व कप खिताब सबसे अधिक बार जीता है, तो सत्रह का करेक्ट आंसर ब्राजील है जो सबसे अधिक बार जीता है। सत्रह का correct answer option number C हो जाएगा। अठारह नंबर सवाल है, दुनिया का सबसे बड़ा और अध्रुवीय रेगिस्तान कौन सा है? सबसे बड़ा अध्रुवीय रेगिस्तान हो जाएगा आपका सहारा मरुस्थल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर सवाल देखिए, क्वींसबेरी, ठीक है, क्वींसबेरी नियम नामक कोड का अनुकरण किस खेल में किया जाता है? ठीक है, क्वींस क्वींसबेरी नियम यानी क्वींसबेरी रूल्स, तो उन्नीस का करेक्ट आंसर ये मुक्केबाजी में किया जाता है। याद रखिए क्वींसबेरी नियम का अनुकरण या फॉलो इसको मुक्केबाजी में किया जाता है। अगला सवाल बीस नंबर सवाल को देखिए कि कुंचिकल जलप्रपात कहाँ स्थित है? कुंचिकल जलप्रपात कहाँ है? तो ये आपका कर्नाटका राज्य में पड़ता है कुंचिकल जलप्रपात। इक्कीस नंबर सवाल देखिए फ्रेंड्स, लोकसभा के लिए निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? लोकसभा के लिए फ्रेंड्स तो आपका पच्चीस वर्ष निर्धारित किया गया है। इक्कीस का correct answer option number D हो जाएगा। लोकसभा और विधानसभा के लिए पच्चीस वर्ष निर्धारित किया गया है। अगला सवाल देखिए, दीन ए इलाही किसके द्वारा प्रचारित किया गया था? तो दीन ए इलाही आपका अकबर के द्वारा प्रचारित किया गया था। बाईस नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला शब्द टी किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? तो टी है जो आपका किस शब्द से जुड़ा हुआ है तेईस का, तो ये गोल्फ से जुड़ा हुआ है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका गोल्फ से हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल चौबीस नंबर सवाल, किस क्रांतिकारी ने खुद से मौत को गले लगा लिया था? तो क्रांतिकारी का नाम क्या था फ्रेंड्स, आपको पता होगा। चंद्रशेखर आजाद ने खुद को गोली मार ली थी। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पच्चीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह विहीन देश है? बंदरगाह विहीन देश कौन सा है? कौन सा देश है जहां पर एक भी पतन यानी बंदरगाह नहीं है? तो वो देश हो जाएगा आपका कजाकिस्तान, कजाखस्तान। ऑप्शन इसका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। कौन सा देश है जहां बंदरगाह नहीं है? तो कजाखस्तान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छब्बीस नंबर सवाल को देखिए, दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन है? ताजे पानी या मीठे पानी की झील कहे तो सुपीरियर झील इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। छब्बीस का करेक्ट आंसर है जो आपका ऑप्शन नंबर सी जो अमेरिका में पड़ता है, उत्तरी अमेरिका में सुपीरियर झील इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छब्बीस का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। सत्ताईस नंबर सवाल को देखिए, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा है? तो भारत का जो राष्ट्रीय गीत है फ्रेंड्स, तो गीत बोले तो हो जाएगा आपका वंदे मातरम है जो भारत का राष्ट्रीय गीत है जो आपका किसके द्वारा लिखा गया है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी जी का द्वारा लिखा गया है। राष्ट्रीय गीत का गायन अवधि कितना है? तो आपका पैंसठ सेकेंड, याद रखिएगा, यानी कि एक मिनट पाँच सेकेंड में गाया जाता है राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम। अगर पूछा जाए भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन कितने सेकेंड में, तो बावन सेकेंड में गाया जाता है। और वो कितने सेकेंड में गाया जाता है? पैंसठ सेकेंड में गाया जाता है। अगर दोनों का अंतर पूछे फ्रेंड्स तो ये भी पूछा जाता है कितना हो जाएगा, यहाँ पर तीन हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक हो, यानी तेरह सेकेंड का अंतर होता है। ठीक है, तेरह सेकेंड ज़्यादा लगता है राष्ट्रीय गीत गाने में और तेरह सेकेंड है जो इसका कम लगता है। तो याद रखिएगा दोनों इंपॉर्टेंट है। चलिए फ्रेंड्स, तो राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम और राष्ट्रीय गान जन गण मन जो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है। अट्ठाईस नंबर सवाल को देखें, मानव शरीर में लैंगरहैंस के आइलेट कहाँ पाए जाते हैं? लैंगरहैंस के आई पायलट कहाँ पाए जाते हैं? तो आपका अग्नाशय ग्रंथि में पाए जाते हैं आइलेट। लैंगरहैंस के आइलेट कहाँ पाए जाते हैं? तो अग्नाशय ग्रंथि, पैंक्रियाज ग्रंथि। पैंक्रियाज ग्रंथि जहाँ से इंसुलिन हार्मोन स्राव होता है फ्रेंड्स। और मानव शरीर में अंतः और बाह्य स्रावी एक ग्रंथि है। पूछा जाता है मानव शरीर में कौन सा ऐसा ग्रंथि है जो अंतःस्रावी भी है और बाह्य स्रावी है, तो अग्नाशय ग्रंथि इसका करेक्ट आंसर होगा। तो आपका लैंगरहैंस आइलेट आपका अग्नाशय पैंक्रियाज में पाया जाता है। ठीक है, अंग्रेजी में पैंक्रियाज बोलते हैं फ्रेंड्स, कहीं कहीं तो कंफ्यूज नहीं होना है। अगला सवाल है, एक ग्लेशियर में गहरी दरार को क्या कहा जाता है? तो उनतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा उसे क्रेवासे कहा जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीस नंबर सवाल देखिए, सेशेल्स द्वीप कहाँ स्थित है? तीस नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये हिंद महासागर में स्थित द्वीप है। इकतीस नंबर सवाल को देखिए, इकतीस नंबर सवाल है आपका फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से थाईलैंड की मुद्रा कौन सी है? थाईलैंड की मुद्रा को क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग बात कहते हैं, बात। इकतीस का correct answer option number C हो जाएगा। बत्तीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित में से किसे ऊन या फाइबर के लिए पाला जाता है? तो ऊन या फाइबर के लिए क्या पाला जाता है? तो आपका अल्पाका को पाला जाता है। बत्तीस का correct answer option number A हो जाएगा। अंतिम मुगल सम्राट कौन था फ्रेंड्स? तो बहादुर शाह इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तैंतीस का बहादुर शाह जो अंतिम बादशाह थे। अगला सवाल, इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? तो फ्रांस पेरिस में इन, सॉरी इंटरपोल का पूछ रहा है ना, तो इंटरपोल का मुख्यालय लियोन हो जाएगा फ्रेंड्स, सॉरी पेरिस में तो आपका यूनेस्को का था ना। इंटरपोल का मुख्यालय क्या है? तो लियोन में पड़ता है आपका। चौंतीस का correct answer option number C हो जाएगा। ठीक, याद रखिए इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? तो आपका चौंतीस का सी करेक्ट आंसर होगा। पैंतीस नंबर सवाल को देखें, निम्नलिखित में से कार्बनिक यौगिक में हमेशा क्या मौजूद रहता है? कार्बनिक यौगिक में हमेशा जो मौजूद रहता है फ्रेंड्स वो कार्बन मौजूद रहता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। छत्तीस नंबर सवाल देखिए, इनमें से कौन सी गणित विषय पर लिखित एक मध्ययुगीन भारतीय पुस्तक है?
पुस्तक है। तो देखिए लीलावती के नाम आप लोग सुने होंगे फ्रेंड्स कि लीलावती है जो गणित से संबंधित, उसी पर ये बुक लिखा हुआ है लीलावती, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिए, लीलावती पूछा जाता है किस विषय से संबंधित ये पुस्तक है, तो ये आपका गणित विषय से संबंधित लीलावती आपका पुस्तक है। सैंतीस नंबर सवाल देखिए, ल्यू-, ल्यूकेमिया एक प्रकार का मानव रोग है जो कि ल्यूकेमिया में क्या होता है फ्रेंड्स, तो सैंतीस का जो आपका करेक्ट आंसर जो सफ़ेद रक्त कोशिकाओं का कैंसर है, यानी सफ़ेद रक्त कोशिकाओं कैंसर को ही ल्यूकेमिया कहा जाता है। याद रखिए ल्यूकेमिया क्या है, सफ़ेद रक्त कोशिकाओं का कैंसर को ल्यूकेमिया कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अड़तीस नंबर सवाल को देखिए, पौधे में पाया जाने वाला नीला, बैगनी या लाल फ्लावोनॉइड्स वर्णक किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो ये आपका एंथ्रोसाइनिन के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी अड़तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनचालीस नंबर सवाल को देखिए, वाहनों में अपनी व्यापक दृष्टि क्षेत्र के लिए कौन सा दर्पण पीछे देखने के रूप में प्रयोग में किया जाता है? यानी कि जो वाहन होते हैं फ्रेंड्स, दो दो चकिया हो या चार चकिया हो, उसमें साइड मिरर के रूप में आपका उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो उनचालीस का correct answer option number C हो जाएगा। चालीस नंबर सवाल को देखिए, चालीस नंबर सवाल है, निम्नलिखित संगीतकारों में से वह कौन है जो बारह सौ तिरपन से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी तक जीवित थे और जिन्हें पारंपरिक तबला और सितार का आविष्कारक के रूप में भी जाना जाता है? बहुत अच्छा सवाल, तबला और सितार के आविष्कारक किसे कहा जाता है? तो अमीर खुसरो को कहा जाता है friends. Option number B correct answer हो जाएगा। तो पूछा जाता है कि तबला और सितार का आविष्कारक मुख्य रूप से किसे माना जाता है? तो अमीर खुसरो को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इकतालीस नंबर सवाल को देखें, निम्नलिखित में से कौन सी रासायनिक प्रतिक्रिया की प्रकृति हमेशा उष्मा शोषी होती है? कौन सा रासायनिक प्रतिक्रिया या प्रक्रिया होती है जिससे हमेशा उष्मा का उसमें शोषण होता है? तो इकतालीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका अपघटन प्रतिक्रिया। अपघटन प्रतिक्रिया एक ऐसी रासायनिक प्रतिक्रिया है जिसमें हमेशा उष्मा का शोषण होता है, यानी उष्मा का शोषण होता है, इसलिए option number B correct answer होगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, आप लोग के लिए वीडियो बनाता हूं तो कम से कम वीडियो को आप लोग लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा। बयालीस नंबर सवाल को देखिए, प्रसिद्ध आत्मकथा dreaming big my journey to connect India के लेखक कौन है? ये भी सवाल एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है। तो देखिए बयालीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर हो जाएगा सैम पित्रोदा। सैम पित्रोदा इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, प्रसिद्ध आत्मकथा है dreaming big my journey to connect India, तो my journey to connect India के लेखक सैम पित्रोदा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तैंतालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्नलिखित नेटवर्क टोपोलॉजी में से किसकी संचरण गति उच्चतम होती है? ठीक है, टोपोलॉजी में किसकी संचरण गति अधिक होती है? तो तैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number A LAN. LAN का कभी कभी आपका विस्तार रूप भी पूछता है तो लोकल एरिया नेटवर्क होता है, L for local, A for area और एन फोर क्या होता है नेटवर्क। ठीक है, तो लैन इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेटवर्क टोपोलॉजी में किसकी संचरण गति उच्चतम होती है? तो लैन की होती है। लैन का फुल फॉर्म बताया फ्रेंड्स आपको, लोकल एरिया नेटवर्क होता है। चौवालीस नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से कौन सा एक आउटपुट डिवाइस है? देखिए आउटपुट डिवाइस और इनपुट डिवाइस कंप्यूटर का फ्रेंड्स आप लोग जरूर याद रखिएगा, इससे एक क्वेश्चन कभी भी कहाँ कहीं पर भी पूछा पूछ दिया जाता है। तो चौवालीस का आउटपुट का रहा है ना, तो आउटपुट है जो आपका नहीं कर रहा, सॉरी आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो आपका स्कैनर है जो इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आता है, इसलिए correct answer option number D होगा। स्पीकर, प्लोटर और प्रिंटर ये सब आउटपुट डिवाइस है, जबकि स्कैनर है जो इनपुट डिवाइस है, इसलिए correct answer option number D हो जाएगा। पैंतालीस है कृष्णा कृष्णाट्टम निम्नलिखित में से किस राज्य का एक प्रसिद्ध नृत्य है? पैंतालीस का correct answer option number C Kerala का हो जाएगा। छियालीस नंबर सही मिलान करना है फ्रेंड्स, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो अल्फ्रेड नोबेल ने किया था, यानी कि पी का हो जाएगा आपका क्या सी आ रहा है, तो देखिए एक से भी पकड़ में आ जाता है। इसे आपका छियालीस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा, देख लेते हैं। तो डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो आपका माइकल अल्फ्रेड नोबेल ने, डायनमो का माइकल फैराडे ने, इलेक्ट्रॉन का जे जे थॉम्सन ने और प्रोटॉन का रदरफोर्ड ने। ठीक है फ्रेंड्स, तो छियालीस का correct answer option number C हो जाएगा। एक बार पुनः याद कर लें, डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल जो स्वीडन के निवासी थे, उन्नीस सौ एक ईस्वी से आपका नोबेल पुरस्कार इन्हीं के नाम पर दिया जाता है। डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल ने किया था जो स्वीडन के निवासी थे, और तो डायनामाइट का खोज अल्फ्रेड नोबेल ने किया था, डायनमो का माइकल फैराडे ने किया था, इलेक्ट्रॉन का खोज जे जे थॉम्सन ने किया था फ्रेंड्स, प्रोटॉन का रदरफोर्ड ने किया था। ठीक है, तो याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल को देखते हैं कि सैंतालीस नंबर अबू अब्दुर रहमान और ब्रिटिश राजा के प्रतिनिधि श्री मोर मोर्टिमर ने की स्थापना के समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, तो सैंतालीस का बी हो जाएगा डुरंड रेखा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हो जाएगा अब्दुर रहमान और ब्रिटिश राजा के प्रतिनिधि श्री मोर्टिमर ने डुरंड रेखा की स्थापना के समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, सैंतालीस का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अड़तालीस नंबर सवाल है, कुतुब मीनार जो दुनिया की सबसे ऊंची ईंटों की मीनार है, इसका निर्माण ग्यारह सौ तिरानवे में दिल्ली सल्तनत के संस्थापक किस आदेशों के तहत किया था? अड़तालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, इसके करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुतुबुद्दीन मीनार जो दुनिया की सबसे ऊंची ईंटों की मीनार है, इसका निर्माण ग्यारह सौ तिरानवे में दिल्ली सल्तनत के संस्थापक किसके आदेश के तहत किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक के आदेश पर किया था कुतुब मीनार का निर्माण। तो ऑप्शन नंबर बी अड़तालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनचास नंबर सवाल देखें, उनचास नंबर सवाल आपका कह रहा है फ्रेंड्स कि ओजोन की उपस्थिति सूरज की हानिकारक पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट विकिरण को पृथ्वी की सतह तक पहुंचने से रोकती है, तो कौन सा रोकती है फ्रेंड्स? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो उनचास नंबर सवाल है ना, तो यहाँ पर होगा स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है, ट्रोपोस्फीयर नहीं होगा। ट्रोपोस्फीयर मतलब होता है क्या होता है आपका क्षोभ मंडल होता है, मेसोस्फीयर मतलब हो गया मध्य मंडल, और थर्मोस्फीयर नहीं होगा इसका, स्ट्रेटोस्फीयर हो जाएगा। यानी स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन की उपस्थिति सूरज की हानिकारक पराबैंगनी विकिरणों को पृथ्वी की सतह तक रोकने से होते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स ओजोन परत है जो आपका स्ट्रेटो समताप मंडल में ही स्थित होता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है और थोड़ा घुमाया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। ट्रोपोस्फीयर का हिंदी होता है फ्रेंड्स आपका क्षोभ मंडल, क्या होता है? क्षोभ मंडल होता है ट्रोपोस्फीयर का। और स्ट्रेटोस्फीयर का होता है समताप मंडल, इसका क्या होता है? सम समताप मंडल होता है। देखिए मौसम संबंधी जितने भी घटनाएं होती है ट्रोपोस्फीयर जिसे हिंदी में क्षोभ मंडल करते हैं इसमें घटित होती है। वायुयान उड़ती है जो आपका स्ट्रेटोस्फीयर में उड़ता है, और इसी में है जो आपका पराबैंगनी किरण ओजोन परत इसी में पाया जाता है समताप मंडल में, तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। करा उपयुक्त विकल्प द्वारा रिक्त स्थान की पूर्ति करें, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, पचास का पचास का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। अम्ल क्षार लाल, अम्ल क्षार लाल नीले लिटमस को लाल, देखिए यहाँ पर यहाँ होगा फ्रेंड्स, अम्ल नीले लिटमस को लाल रंग में बदलता है और क्षार, और यहाँ पर होगा फ्रेंड्स, एक मिनट फ्रेंड्स, यहाँ पर किस तरह से दिया है, पचास नंबर सवाल है ना, यहाँ पर होगा आपका option number D correct answer. तो यहाँ पर भराएगा अम्ल नीले लिटमस को लाल रंग में बदलता है और क्षार लिटमस क्षार लाल लिटमस को नीले रंग में बदलता है, ठीक है, नहीं ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पचास का correct answer option number D हो जाएगा। इक्यावन नंबर सवाल को देखिए, इक्यावन नंबर सवाल आपको है, समुद्र में फैले तेल को हटाने के लिए तेल जैस्पर जयपर तकनीक किसके द्वारा विकसित की गई है? इक्यावन का करेक्ट आंसर होगा टेरी के द्वारा फ्रेंड्स, ये आपका एक संस्था इसी के द्वारा ये विकसित किया गया है। समुद्र में फैले तेल को हटाने के लिए तेल जयपर, ठीक है, किसका? तेल जयपर तकनीक का विकास टेरी कंपनी के द्वारा, संस्था के द्वारा किया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी इक्यावन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बावन नंबर सवाल, जैव आवर्धन या जैव संचय का कारण क्या है? जैव आवर्धन या संचय का कारण क्या है? बावन का करेक्ट आंसर होगा और organochlorine, option number B organic chlorine इसका करेक्ट आंसर होगा बावन का बी। तिरपन नंबर सवाल देखिए, जालियांवाला बाग नरसंहार का बदला लेने के लिए लंदन में माइकल ओडायर को किसने मारा था? तो देखिए माइकल ओडायर या तो माइकल जनरल ओडायर उसी कहते हैं, जो जालियांवाला हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस में तेरह अप्रैल, सॉरी उन्नीस सौ उन्नीस में ना, हाँ जी हाँ बिल्कुल, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को जो जालियांवाला हत्याकांड हुआ था फिर जिसमें गोली चलाने का आदेश ये जनरल ओडायर यानी माइकल ओडायर ने दिया था। और ये जनरल माइकल ओडायर है जो गोली दिया था फ्रेंड्स, इसलिए क्या है कि ये बहुत दोषी था फ्रेंड्स, तो इसको मारने के लिए किसने ठाला था और अंततः इसको लंदन में जाकर कर के फ्रेंड्स आपका उसे गोली मार दिया गया था। तो वही कह रहा है जालियांवाला बाग नरसंहार का बदला लेने के लिए लंदन में माइकल ओडायर को किसने, तो इसका जो करेक्ट आंसर उधम सिंह हो जाएगा। तिरपन नंबर सवाल के भी उधम सिंह ने इनको लंदन में जाकर के गोली मारा था। ठीक है फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा गोली चलाने का जालियांवाला हत्याकांड हुआ था, यही दिया था जनरल ओडायर। अगला सवाल है फ्रेंड्स, वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि निम्न कारणों में से किसके कारण होती है? तो चलिए चौवन का करेक्ट आंसर देख लेते हैं फ्रेंड्स। जीवाश्म ईंधन के ज़्यादा इस्तेमाल से, जहाँ बिल्कुल जीवाश्म ईंधन में जैसे आपका पेट्रोल डीजल आ गया, जीवाश्म ईंधन है तो उससे जलने से बढ़ता कर कार्बन डाइऑक्साइड। वनों की कटाई से इससे भी बढ़ रहा है क्योंकि वन कटाई हो जाएगा फ्रेंड्स तो कार्बन डाइऑक्साइड तो बढ़ ही जाएगा। वाहनों की संख्या में वृद्धि ये भी बढ़ रहा है। सौर हीटरों के ज़्यादा प्रयोग से, जी हाँ नहीं इस ये नहीं होगा, यानी एक दो तीन इसका कर, ए भी सही है, ए भी सही, ए भी सही है, एक दो तीन, ऑप्शन नंबर सी आपका चौवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। पचपन नंबर सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन सा हिस्सा मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा है? तो बाहरी हिस्सा को क्या कहते हैं? एपिडर्मिस कहते हैं। पचपन का correct answer option number A हो जाएगा। चलिए छप्पन नंबर सवाल को देखते हैं। इंडियन नेशनल आर्मी का गठन सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? तो इंडियन नेशनल आर्मी का गठन आपका मनमोहन, कैप्टन मनमोहन सिंह के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दिल्ली के अशोक स्तंभ ने वैज्ञानिक को अचंभित कर रखा है क्योंकि यह मौसम की सभी अनिश्चितताओं को झेलता है और उसमें न तो जंग लगती है और न ही यह संरक्षित होता है। वह किस धातु से बनाया हुआ है? ठीक है फ्रेंड्स, देखिए दिल्ली के अशोक स्तंभ संतावन का करेक्ट आंसर ये आपका लोहा का बना हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। दिल्ली के अशोक स्तंभ, दिल्ली के अशोक स्तंभ लोहा का बना हुआ है। और देखिए सभी वैज्ञानिक को अचंभा कर दिया फ्रेंड्स को कि इसमें जंग नहीं लगता है। ठीक है, तो इसका correct answer option number A होगा। याद रखिएगा दिल्ली के अशोक स्तंभ है जो लोहा का बना हुआ है। अंठावन नंबर सवाल को देखिए, आनुवंशिकी अभियांत्रिकी का दूसरा नाम क्या है? आनुवंशिकी अभियांत्रिकी का दूसरा नाम क्या है? तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स आपका पुनः संयोजक डीएनए प्रौद्योगिकी। ऑप्शन नंबर सी अंठावन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनसठ नंबर सवाल को देखिए, रक्तहीन सर्जरी किसके माध्यम से की जाती है? रक्तहीन तो लेजर के माध्यम से की जाती है, इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। देखिए ये रक्त, ये रक्त, लेजर सर्जरी ऐसा है फ्रेंड्स कि इसमें आपको ब्लड उलड कुछ भी नहीं निकलता है। ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। साठ नंबर सवाल को देखिए, निम्न में से कौन सा एक विकल्प द्वारा एचआईवी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रसारित होती है, अन्य से नहीं? मच्छर काटने से होता है, बिल्कुल नहीं होता। स्तनपान से होता है, बिल्कुल नहीं होता। हाथ मिलाना नहीं होता। यौन संबंध, जी हाँ फिजिकल रिलेशन से ही आपका एड्स फैलता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। साठ का correct answer option number D हो जाएगा। अगला सवाल है फ्रेंड्स कि आपका विश्व की प्रजातंत्रवादी देशों में किस देश का संवैधानिक, सॉरी, विश्व की प्रजातंत्रवादी देश में किस देश का संविधान सर्वाधिक लंबा और बहुत विस्तृत है? तो अपना कौन हो जाएगा? भारत हो जाएगा। सबसे बड़ा संविधान, लिखित संविधान भारत का ही है। अगला बासठ नंबर सवाल है, मनुष्य के शरीर का वह ग्रंथि जो एंजाइम और हार्मोन दोनों स्रावित करते हैं। बहुत अच्छा सवाल है बासठ का फ्रेंड्स।
तो देखिए एंजाइम और हार्मोन दोनों करता है। तो अभी मैंने बताया था कि मानव शरीर में एक ऐसा ग्रंथि है जो अंतःस्रावी बाह्यस्रावी है, जिसे हम लोग पैंक्रियाज या तो अग्नाशय ग्रंथि कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर अग्नाशय या पाचक ग्रंथि हो जाएगा। बासठ का correct answer option number B हो जाएगा। तिरसठ नंबर सवाल है, सी एस एस फाइल विस्तार सामान्यतः किस प्रकार के फाइल के संदर्भ देता है? सी एस एस तिरसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हाइपर टेक्स्ट संबंधित file. C S S file विस्तारण है जो सामान्यतः आपका हाइपर टेक्स्ट संबंधित फाइल का संदर्भ देता है। ऑप्शन नंबर डी तिरसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौसठ नंबर सवाल को देखें कि निम्नलिखित में से किस जीव को सोशल इंसेक्ट नहीं कहा जा सकता है? तो सोशल इंसेक्ट किसे नहीं कहा जाता है? चौसठ का ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मधुमक्खी तो है, टर्माइट भी है, चींटी भी है, झिंगुर को नहीं कहा जाता है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर बी, देखिए आपका जो झिंगुर है वो आपका सोशल इंसेक्ट के अंतर्गत, कीड़ों मकोड़े के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल लेते हैं, मोस्ट स्पेस टेलीस्कोप किस देश का है? मोस्ट स्पेस टेलीस्कोप किस देश का है? पैंसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा कनाडा का हो जाएगा। छियासठ नंबर सवाल को देखिए, ध्वनि को मापने के लिए कौन सा एक यूनिट का उपयोग किया जाता है? छियासठ का correct answer option number A हो जाएगा, डेसिबल में मापा जाता है। सड़सठ नंबर सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कंप्यूटर का कौन सा भंडारण उपकरण अब अप्रचलित हुआ है? तो देखिए फ्लॉपी अब नहीं चलता है फ्रेंड्स, ये अप्रचलित हो गया। Option number A correct answer होगा। अड़सठ नंबर सवाल को देखिए, खाने वाले सामान्य नमक का रासायनिक नाम क्या है? एन ए सी एल, इसका सूत्र होता है सोडियम क्लोराइड कहता है ना। अड़सठ का correct answer option number B correct answer हो जाएगा। इलाहाबाद के त्रिवेणी संगम की तीन नदियों में से निम्नलिखित में से नदी भूमिगत नदी है। तीन नदियों में भूमिगत नदी कौन है? उनहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सरस्वती, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छा सवाल है कि इलाहाबाद के त्रिवेणी संगम में तीन नदी है फ्रेंड्स, तीन नदियों में से कौन सी नदी भूमिगत है? तो सरस्वती, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गैल्वेनाइज्ड लोहा क्या होता है? तो देखिए जिंक लेपित लोहा, जिंक जिस, जिस लोहे पे जिंक की परत चढ़ाई होती है जंग से बचाने के लिए उसे गैल्वेनाइज्ड लोहा कहा जाता है। तो सत्तर का correct answer option number B हो जाएगा। और ये जिंक लेपित जब लोहा पर किया जाता है उस क्रिया को गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है, गैल्वेनीकरण कहा जाता है, याद रखिएगा। इकहत्तर नंबर सवाल है आपका फ्रेंड्स, ये मैथ का है तो मैथ का दस क्वेश्चन छोड़ देते हैं, मैथ का सोल्यूशन बाद में देंगे फ्रेंड्स। अब चलिए इक्यासी से देख लेते हैं, अंग्रेजी और हिंदी बचा हुआ है। चलिए इक्यासी नंबर सवाल से देखते हैं, कह रहा है आपका इक्यासी नंबर सवाल में आपका कह रहा है क्या फ्रेंड्स कि select the word which means the same as the group of words given. A person giving too much attention to a small details and wanting perfection. इक्यासी नंबर सवाल का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, फैसिटीडियस हो जाएगा, ठीक है। फैसिटीडियस के मतलब होता है दुराराध्य होता है, यानी जो मुश्किल से संतुष्ट होने वाला, यानी जो जल्दी संतुष्ट नहीं होता है, ठीक है फ्रेंड्स, तो उसको क्या कहते हैं, फैस्टिडियस कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिरासी, select the antonym of the given word, इसका उल्टा शब्द पूछ रहा है कंसाइज का, तो कंसाइज मतलब होता है क्या फ्रेंड्स, संक्षिप्त होता है या लघु होता है, तो इसका अगर उल्टा शब्द कर रहा है तो संयुक्त सं, इसका हो गया आपका सिलेक्ट the antonym ना, तो संक्षिप्त हो या लघु होता है, तो इसका जो सॉरी एंटोनिम पूछा है, उल्टा शब्द पूछ रहा है, सिनोनिम्स उल्टा शब्द, जी हाँ, तो इसका जो उल्टा शब्द हो जाएगा फ्रेंड्स लेजेंड लेंथी हो जाएगा, ठीक है। इसका होता है कंसाइज का मतलब वो छोटा होता है, लघु होता है, तो इसका हो जाएगा लेंथ, लेंथी, लेंथ मतलब लेंथी, इसका होता है बड़ा, इसका उल्टा ही हो जाएगा ना, ऑप्शन नंबर बी। अगला है friends, select the most appropriate word to fill in the blank. Finally the prizes were to all successful participants by the chief guest, तो क्या होगा, प्राइज डिस्ट्रीब्यूट होगा ना, डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाएगा, यानी finally the prizes were distributed हो जाएगा। तिरासी नंबर सवाल का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए होगा। Finally the prizes were distributed to all successful participant by the chief guest, यानी अंततः चीफ गेस्ट के द्वारा जो फाइनल पार्टिसिपेंट थे उनमें प्राइज का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया। चौरासी नंबर है, कह रहा है select the meaning of the given idiom. Idiom का कह रहा है मिस the boat, तो मिस the boat का मतलब होता है अवसर खो देना, ठीक है, मौका खो देना, तो क्या हो जाएगा टू मिस द चांस, यानी चौरासी का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, चौरासी का correct answer option number A हो जाएगा। पचासी नंबर सवाल को देखिए, select the most appropriate word to fill in the blank, करा है most of the Himalaya rivers are perennial, perennial they have water the year. यहाँ पर क्या होगा फ्रेंड्स, पचासी नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, थ्रू आउट हो जाएगा, ठीक है। Most of the Himalaya rivers are pre perennial the perennial they have water throughout the year, तो बी करेक्ट आंसर होगा। छियासी का रहा है सिलेक्ट द सिनोनिम, समानार्थी शब्द of the given word abundant, ठीक है फ्रेंड्स, अबंडेंट का मतलब क्या होता है, अबंडेंट के मतलब होता है कह सकते हैं प्रचुर कह सकता है, या तो फिर कह सकता है बहुल, ज़्यादा मात्रा में, तो इसका सिनोनिम कह रहा है तो क्या हो जाएगा, प्लेंटीफुल हो जाएगा। छियासी नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्लेंटीफुल मतलब होता है, प्लेंटीफुल मतलब होता है प्रचुर होता है, तो इसका सिनोनिम यही हो जाएगा। सतासी नंबर सवाल का रहा है select the wrongly spelled word, इसमें रॉन्ग, रॉन्ग कौन लिखा हुआ है, मिस्टेक मैथमेटिक्स तो सही लिखा हुआ है, मेन्यूयर भी सही लिखा हुआ है, मेंटेनेंस भी सही, यही आपका गलत है फ्रेंड्स। लिसन लिखा हुआ है जो, ये आपका गलत लिखा हुआ है, क्योंकि फ्रेंड्स इसका जो शुद्ध होगा इसका लेसन है ना, ले, लेसन यानी एल लिएसन होता है फ्रेंड्स, एल आई ए और फिर एस आई ओ एन, इस तरह से शुद्ध होता है, ठीक है फ्रेंड्स। ये गलत लिखा हुआ है, ये एल आई ए होना चाहिए, एल आई ए फिर एस आई ओ एन होना चाहिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है friends L I S I, L I A S I होना चाहिए, तो एल आई ए एस लिखा हुआ है, यानी मिस्टेक इसी में है, ठीक है। सतासी का। अट्ठासी नंबर सवाल देखिए, select the most appropriate option to substitute the underline segment in the given sentence if there is no need to substitute it, select no substitution required. देखिए तो यहाँ पर क्या कर रहा है फ्रेंड्स आपका कि the sun rises two hours earliest in Arunachal Pradesh as compared to Gujarat. तो सवाल नंबर आपका कितना है ये अट्ठासी। तो अट्ठासी का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए कंपरेटिव डिग्री हो रहा है तो यहाँ अर्लियर होना चाहिए, ना कि अर्लीस्ट हो जाना होगा। अर्लीस्ट होता है इसके पहले द भी लगता था। The sun rises two hours earlier, यहाँ पर अर्लीस्ट नहीं होगा, यहाँ पर अर्लियर हो जाएगा, comparative degree in the Arunachal Pradesh as compared to Gujarat, यानी गुजरात और अरुणाचल प्रदेश में अगर तुलना किया जाए फ्रेंड्स तो दो घंटा पहले वहाँ पर सूरज का उदय होता है, तो यहाँ टू आवर्स अर्लियर होगा, ना कि अर्लीस्ट हो जाएगा। चलिए अगला सवाल लेते हैं, select the synonym of the given word का है इनोरोमस, ठीक है फ्रेंड्स। इनोरोमस मतलब क्या होता है 89 का, इसका मतलब होता है विशाल, लार्ज इस तरह से कर सकते हैं, विशाल होता है तो इसका हो जाएगा सिनोनिम तो हज, हज मतलब भी बड़ा विशाल होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होता है, ठीक है। नब्बे नंबर सवाल, select the most appropriate word to fill in the blanks. The the Chilka lake is the salt water lake in India. तो यहाँ क्या हो जाएगा, the Chilka lake is the salt, sorry Chilka करा चिल्का फ्रेंड्स, पढ़ने में मिस्टेक हो रहा है। The Chilka lake is the क्या हो जाएगा, लार्ज होगा, मोर लार्जर या लार्जर या तो लार्जेस्ट हो जाएगा। द लगा हुआ सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग होगा, हंड्रेड परसेंट ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा नब्बे का। द चिल्का लेक यानी चिल्का झील is the largest, largest salt water lake in India, यानी कि भारत का सबसे बड़ा झील है जो चिल्का झील है, तो इसका सुपरलेटिव डिग्री में बनेगा तो यहाँ पर लार्जेस्ट होगा, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स हिंदी में देख लेते हैं दस क्वेश्चन। प्रेम शब्द का विलोम क्या होगा, तो प्रेम का तो क्या हो जाएगा, घृणा होगा, क्या होगा गेस कीजिए फटाफट, या ईर्ष्या होगा, तो प्रेम का घृणा हो जाएगा। आगे फ्रेंड्स हाथ पांव फुलाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, हाथ पांव फूलना, तो हाथ पांव फूलना का मतलब होता है फ्रेंड्स भय से घबरा जाना, डर से घबरा जाना। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। तिरानवे नंबर सवाल है <coughs> सॉरी, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है।
कुछ प्रचलित बैंकिंग शब्दों को ज्यों त्यों अपनाया गया। तिरानवे नंबर सवाल का क्या करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स? तो देखिए ज्यों त्यों तिरानवे नंबर है ना, ज्यों त्यों है यहाँ पर आपका गलत, ज्यों त्यों गलत हो जाए, ज्यों का त्यों होना चाहिए, ठीक है। कुछ प्रचलित बैंकों शब्दों को ज्यों का त्यों, ये गलत है, यहाँ पर ज्यों त्यों नहीं होगा, ज्यों और फिर यहाँ बीच में का और त्यों होना चाहिए। यानी कुछ प्रचलित बैंकों बैंकिंग शब्दों को ज्यों का त्यों अपनाया गया, ना कि ज्यों त्यों अपनाया गया। शुद्ध क्या होगा? तो बीच में यहाँ पर क्या होना चाहिए? का होना चाहिए। समझ में आ रहा होगा फ्रेंड्स? तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। सही वर्तनी वाली शब्द का चयन कीजिए। आदरणीय किस तरह से लिखा जाता है? आदरणीय आपका ऑप्शन नंबर ए वाला ही सही है, ये आपका बिल्कुल सही लिखा हुआ है आदरणीय। जो बहुत कम जानता हो उसे क्या कहते हैं? तो उसको क्या कहेंगे फ्रेंड्स? चलिए, जो बहुत कम जानता है, जिसके पास बहुत कम है, तो अल्प अल्पज्ञ कहेंगे उसको। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। मैं भाषण नहीं सुना, वह मेरे काम का नहीं था। यहाँ पर क्या भरा जाएगा छियानवे का? मैं भाषण नहीं सुना, यहाँ पर क्योंकि, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि वह मेरे काम का नहीं था। Option number C correct answer होगा। नाइन्टी सेवन वन का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? वन। तो वन को क्या कहते हैं? कानन भी कहते हैं। कानन मतलब वन जंगल भी होता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए संतानवे हो गया फ्रेंड्स। अंठानवे नंबर सवाल को देखें। अंठानवे नंबर सवाल आपका है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। कैकेयी का हृदय अत्यंत निष्ठुर था। अंठानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा? निष्ठुर की जगह पर आपका उचित होगा, कठोर होगा। यानी कैकेयी का हृदय अत्यंत कठोर था। Option number B correct answer होगा। यहाँ पर प्रतिस्थापित होगा, निष्ठुर की जगह कठोर हो जाएगा। डंके की चोट पर कहना मुहावरे का क्या अर्थ है फ्रेंड्स? तो खुलेआम कहना इसका मेरे ख्याल से सही आंसर होगा। आप लोग गेस कीजिए क्या करेक्ट आंसर होगा निन्यानवे का। तो डंके के चोट पर करना यानी आपका खुले आम कहना है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है फ्रेंड्स सौ नंबर सवाल निन्यानवे का हो गया ना। आज का लास्ट सवाल को देख लेते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। उत्साह एक यौगिक भाव है जिसमें साहस और आनंद का क्या होता है? विरोध होता है, अंतर होता है, मेल होता है या जोड़ होता है? तो क्या होगा? मेल होगा ना। उत्साह एक यौगिक भाव है जिसमें साहस और आनंद का मेल होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ये सौ प्रश्न था फ्रेंड्स, इस, इसको आप लोग पूरा जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स आपका आठ बजे है जो लाइव क्लास में आऊँगा आज रात में, तो आठ बजे आप लोग एट पी एम पे लाइव क्लास में आप लोग जरूर शामिल होइएगा। चलिए तो फ्रेंड्स लाइव क्लास में मिलते हैं आठ बजे। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।